जब तक ये ब्रत चलता है ये हमेशा जमना तट पे जाकर रश्णान करते हैं कन्या जी का आगमन होता है कन्या जी ने पहले थी आगो सखियों नहाने जा रहे हो ना तो अपने बस्तर तो लेखे जा जाकर के गोपियों ने अश्णान करना सुरू किया निर्वस्त्र होकर गोपियां जल में अश्णान कर रही है जो अनुचित है कंगा में शर्यू में अश्णान निर्वस्त्र होकर करना अनुचित है कनहिया जी ने चीर चुरा लिया और ब्रज की बालाओं से करने लगे जाओ अपना चीर तो उठा लो अरे यहां कोन है तब उन्होंने का अरे मुर्खा तुम इस्तरी हो और इस जल के अंदर वर्ण देवता का नास होता है मरियादा नस्ट होती है इसलिए गंगा में यमना में निरवस्त होके अश्नान नहीं करना चाहिए यह द्यान रखा देए मध्यांतर में गंगा में चरण नहीं रखना चाहिए अर्ष्णान की विधी है कि अगर आप गंगा यमुना में अर्ष्णान करने जा रहे हो तो सबसे पहले उसको बंदन करो मस्तक पे लगाओ भाव करो फिर उसमें डुबकी लगाओ साबून सेंपोग ये सब चीजे नहीं लगाने चीए जो उसका भाव है गंगे इत्तव दर्ष्णात बुपती है अब एकादसी का समय आया है एकादसी ब्रत करने के बाद स्वेम बावानन्द अश्णान करने चले गए हैं और वरुन देवता के लोग वरुन के देऊत नंद बावा को पकड़ के ले गए सत्य और मर्यादा इसमें कोई रिस्त नहीं होते सत्य सिर्फ सत्य होता है वरुन देवता को कह देना चीए ना यह तो भगवान कृष्ण के पिता हैं गल्ती हो गई होगी चोड़ दो क्यों लेगें फिर बरुन लोग के दोथ इनको पकड़ करके ले गए हैं क्रिष्ण को ग्यान होता है और क्रिष्ण अपने पिता को छुड़ाने के लिए बरुन लोग में पूंचते हैं वरुन ने प्रश्ण किया और जाते ही वरुन देवता ने भगवान की पूजा की आराधना किया चर्णामृती लगाया थोड़ा पटा नहीं लग रहे हैं और पुत्र के पूजा हो रहे हैं तो जब बाते धर्म कर्म की हो तो कर्म बीर क्या कर्म करें भाव देवना ले साश्टांग दंडवत किया प्रणाम किया और कहने लगे इत्रा हिमाम गोविंदा इत्रा हिमाम गोविंदा इत्रा हिमाम कारण पूछा बुले प्रभू मर्यादा और योगीश्वर ये दोनों अवतार आपके ही है महराज भगवान राम पौरुष है पुरुष उत्तम है भगवान राम पौरुष है और पुरुष उत्तम है आप योगीश्वर हैं आप मर्यादा रचाने वाले हैं मेरे प्रभू पहला कारण आपको पिता को लाने का ये था कि अगर मैं वहाँ आकर के दर्शन करता तो आपके दर्शन लाव और उसका फल उससे मोक्ष आपके हिदे से असपंदन आपकी कृपा की पात्रता सिर्प मुझे प्राप्त होती लेकिन इस कृत के कारण इस कारण अगर आप मेरे प्रभू वरुन लोक में आगे तो सारा व कारण कुछ भी हो दर्शन करना था दया निदा अब दूसरा कारण प्रभू जी आपके पिता जी को जो लाया गया वो सामाजिक मर्यादा जमुना जी को ने तुमारी बाबा जमुना जी को ने कनहिया जी की पत्रानी अब कनहिया की अगर पत्रानी है तो नंद की क्या हुई भाहू तो जाना ची है अधिरात के उदर नहीं हुआ हुआ है कि जहां हमारी बहु बेटियां हो उन्से हमें थोड़ा सा मर्यादा बना करके ही रहना चाहिए और अगर यहीं नहीं करना तो गड़बल हो जाता नहीं कि वह बात अलग है कि अब भैसन उतर गया अब बाते संस्कृति ने आ करके सब सत्यानास कर दिया वाकि हमारा परदा ही हमारी दौलत है अब बया सिखावजी गलती से आपका तो सब अनुभव होगा यहां तो प्रिक्टिकल अनुभव नहीं है कितावी ज्यान है गलती से अगर मेरी बेहन के है ना कान में चोने का पहनवा दो ना सोने का लंबा बाला दोनों कान में नहीं और गाव में साधी हो ना तो अगर मानलो पहले देवी जी का घूगट यहां तक रहता होगा ना तो उसे दिन ऐसा हो जागा अर आवाज जेंगे अरे वह भया सर्मा जी सर्मा जी उधर वाला ने अरे जब तक कोई यह ना के दायागे तमारों वालीचे ने सांध बहुत अच्छा अतिसाई शुंदर आ प्रतीम तब तक वो दिखाती रहे क्योंकि जूटी तारिव सुनने गया आजयत है और इस तरी की सुंदर्ता ही उसका सबसे बड़ा सत्रु है अहेले्या का कोई दोस नहीं था अहेले आतिसे सुंदरती इसलिए इंदर की कुद्रिष्टी पढ़ी एंद्री की कुद्रिष्टी पड़ी चंद्रमा ने साक्षर्ता दिया और उनके पत्ती ने कह दिया जाओ अज से पत्थर हो जाओ पत्तर बन गई लेकिन पत्ती ने नहीं कहा मेरा क्या दोस है मैं तो सुन्दर हूँ लोग चलेंगे तो देखेंगे तो फिर परदा भारत की परक्रिया उसमें रोन है अहिल्या को स्राप दिया गया गौतम रिसी ने स्राप दे दिया कि जाओ पत्तर हो जाओ मेरे भाई बेहन अहिल्या ने ये नहीं कहा मेरा क्या दोस है क्योंकि सरवो पर थी उसे पत्ती किया गया और जब भगवान ने राम का चरण लगा न उद्धार हो गया तो भगवान ने पूछा भी भगवान ने पूछा आपको जो है बुरा नहीं लगा जब आपके पती ने स्राप दिया तुन्हें ने का नहीं कि मूनी साप जो दीना अति भला कीना दोरू कर जोरी बिनीच करे मूनी साप जो दीना अति भला कीना दोरू कर जोरी बिनीच करे परसत पदपावन भगवान के चरण लगते ही उस पत्थर के अंदर से तेज पुझ स्वरूप में अहिल्या सुन्दर काम देव की पत्नी से सुन्दर रूप में आ गई रती से भी सुन्दर रूप में तो भगवान ने पूचा आपके पती ने आपको स्राप दिया बुरा तो नहीं लगा बोले नहीं मेरे तो आप हार प्रगट करते हूं मेरे पती देव का क्योंकि अगर मेरे पती ने स्त्राप नहीं दिया होता तो आज मुझे आपके चरण का रज नहीं मिला होता मैं भवत सिंदु से नहीं तरीए सबसे बड़ा भाव किसका होता है सुन्दर्ता लेकिन वह सुन्दर्ता कि नहीं है जमाना खराब हो गया क्या करेंगे साथ हमारे महापुरुष हमारी बुढ़ी माताएं बिंदी लगाती थी प्रमाण था आउरत के पत्नी के धर्मांगनी के स्रीमती जी के मस्तक पे अगर बिंदी लगे तो सुहाग के लिए माग में शिंदूर है तो दीरगाई होता है उसका पती तूटे हुए सीसे को कभी नहीं देखा जाता था सिंदूर अगर जमीन में गिर जाये तो आचल से उठाया जाता ये भारत की परंपर है हमारी माताएं कहती थी आज मैं सिंगार कर रही हूं ये सीसा गिर के टूट गया संभाल के जाना कहीं गलत संकेत है अब तो उल्टा हो गया साथ अब ये सुआ की बिंदी कहा रहती है बाथरूम के दरवाजे पर तूँ यही रुक में बाहर में लोंगे तुझे सिंदूर खतम हो गया वो मार कर आ गया तुझे बिंदिया खतम हो गया क्या बताएंगे लेकिन मेरी बेनों भारतिये संस्कृती है हम भारतिये हैं हमारा परिचे हमारा गुण है हमारा कर्म है हमारा धेव है हमारा साधना है अगर यही फैसन का दोरा चमा करके माफ कर देना जो बोलने जा रहूं थोड़ा कलवा लग सकते हैं अगर यही जीती चलता रहा तो समाज में निकले हुए बच्चों को कभी है माता यह स्थनपान नहीं कर पाएंगी और बच्चे भूखे मर जाएंगे भारतिये संस्कृति में साड़ी पहनती थी माता हैं पल्लू डाल कर अपने बच्चे का भूख मिटा देती वेजीन स्वाले कहां से पल्लू लाएंगे इसलिए भारतिये परिधान में रहो अपनी पारंपरिक जो आपके गुजरात के दिर्श्य हैं गुजरात के अब्रिक यह एक नाग है इसका बहुत बड़ा स्टाइंटिफिक रिजन भी है मैं स्पीट भी हो या मैं काफी चीज़े नहीं बोल सकता हूं मरियादा है आपका जो पारंपरिक परिधान है गुजरात का भारत का उसी में रहो बड़े सुन्दर दिखते हुआ इस बनावट के दुन यगर भागवत कता श्रुण किया तो आज से कुछ चीज़े छोड़ देना आधुनिक परिधान विल्कुल ही त्याग कर देना माता पिता की सेवा में लग जाना स्वनिर्वित भोजन करना बाहर की ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो सरीर को बहुत नुक्सान परचाती हैं कन्हिया जी के अंदर यही तो खाश्यत थी कि गाय का दूद गाय का घी गाय का माखन खाते थी अनेक परिक्रियाओं से गुजरते हुए भगवान ने अब एक इस्थिती का निर्माण आ गया है राजनीती की बात करते हैं कुछ लोग तो हनवान से बड़ा कोई मांत्रिक नहीं सर्मा जी हनवान से बड़ा कोई मांत्रिक नहीं सीव से बड़ा कोई तांत्रिक नहीं और हमारे कन्हिया से बड़ा कोई राजनीतिक नहीं कन्हिया से बड़ा राजनीतिक कोई नहीं है कन्हिया आज गोपियों के भी सरात रचा रहे हैं ब्रज में आनंद ले रहे हैं अगर आपके प्रिय प्रियतम जिसे आप अगाध प्रेम करते हो आपको समय ना दे थोड़ी सी नाराज़गी रहेगी ना हसते हैं न लोग हसते साइकालोजी एक बहुत बड़ा पर्ट है अगर आपको बॉड़ी लेंगोज पढ़ना नहीं आएगा ना तो लाइफ खतम हो जाएगा हसते हैं न यह हसी भी बूद कुछ कह जाती है नहीं कहती है किसी के आनंद में आनंदी तो होकर जब आप मस्ते हैं तो दो दार डिखते हैं और जब किसी में खुछ होकर कर तो कनिया जी की मुश्कान जान लेती थी है ना कि सामने मेरे जिस दिन वो आ जाएंगे दूर सिक्वे गिले सारे हो जाएंगे बात करने लगेंगी आँखे वहाँ तेरे चंचल जुबा कुछ न कहता है अब माताओं की भी जो मुश्कान व्यंगता है अगर माताओं से कोई चीज कहो सेखाव साव ओ सेखाव साव अगर किछी से कहो यह चीज अच्छी लगती है तो समझ जाओ अगर वो यह कह दे यह लेया हूं आपके लिए देख लो मतलब वो लाइट ने कर रहे हैं और अगर उसे कह दे यह करना है आपको जैसी आपकी इच्छा प्रभुजी मेरे प्रियतम मेरे स्वामी तो समय लोग अपकर लगा रहे हैं बला कताल रहे हैं उसे वह चारी अभी अगर कह दिया यह चीज करना है इस टक से भी बोलते हैं शीख लो आप लोगों काम आएगा यहां तो किताभी ग्याने को बिया अगर बोल दे कि यह करना है कर लू यह भी सिंगल बोला तो ना है है अरे बोल दे गुजरात मा आवे गर्भो नदीवा साय गर्भा रमू छे नक्यां जावाना चे कि अगर अगर बैठ कर के जयान देना कारिकरम बैठ रहा है और आप जाकर घर पे बैठ गे और आपने एक बार बोला भोजन हो गया है खर अब तो लोग खाना बनाते हैं भोजन का बादी का तो बहुत भोजन हो गया और अगर हो कहा जाना बेठ तो आप समझ जाना कि आज अगर आपने इस बेठ के बाद मुग खोला ना तो कल आपके लिए गेट बंद हो सकता है इसलिए सामती रखना बाहर का ही भोजन में पड़ेगा बादी में यह आखे बहुत कुछ बोलती है यह हमारी आखे है ना अगर सामने वाले को देखती है तो बहुत कुछ चाड़क ने तो कहा है ना जब कोई नजर जुका ले और छुप-छुप के देखे तो समझ लेना उसे आप से प्यार हो गया और अगर जब कोई आपकी आखों में देखे और मंद मुश्काल ने तो आप समझ लेना उसे आपकी तरक्की से जलन हो गई है थोड़ा सानती रखो दिन में खूब मेनद कराई है ठीक है यानि बॉड़ी लंग्युवत आज ब्रज की बालाओं ने कहा ओके हमारे और कनया तेरे बीच में सत्रू या मुरलिया है न यही है मेरी सोतन कई कई वालक तो नों के दे यह मुबाइल है न एक बार देखे दो बार न रखे ना सुने वाले यह सोतन को बाजू में रखते की नहीं पत्नी से जो दूर करे पति को वही उसकी सोतन चाहे पडोसन हो या मुबाइल अब ब्रज की बालाओं ने के दिया यह मुबाइल है ना आपन बैठे ना आप बैठे हो कई बार हमारे एक संबंधी है अगर वो बैठे और फोन किसी का अगया अभो जाता है कई बार आवस्य कैसे तो मैं फोन बहुत रवाइट करने लगाऊ अज कि बाद में ओ क्या के थे यह फोन ने जैसे लोगों की बाबा जी बोलतो है तो सफोन वाजु में रखो आज ब्रज की बालाओं ने किया और कनया के बहंते तो कि इसे बाले लगे भी आ प्रस्दी आ белे क्याो कर दमाखर, लंवअग़